चैनल आज मैं आपको polygons related कुछ basic question के बारे में बताने जा रहा हूं तो question जो दिया हुआ है find x in the following figure दिये गए figure में हमें केवल x की value पता करना है तो इस तरीके से figure दिया हुआ है exterior angle आपको given है जिसमें से 2 exterior angle दिये हुए आपको निकालना है x के रूप में तो देखिए पहले तो पहली बात तो अगर कोई भी polygon होता है उस polygon के exterior angle का जो sum होता है वो 360 degree होता है यह चीज़ आपको पता होना चाहिए तो यह मैंने पिछली वीडियो में भी बताया है कि किसी भी polygon का exterior angle का जो sum होता है वो 360 degree होता है तो हमें क्या करना होगा कि इन दोनों को sum करके और x की value निकालने के लिए दोनों को sum करके 360 से minus कर देना है बस इत्ता सासान calculation है तो देखिए इसमें यह वाले में क्या करना है इन तीनों का sum कर देना है 125 125 is plus x is equal to 360 degree यह इसका calculation इस figure में exterior angle का sum मतलब जो भी exterior angle है जितने भी exterior angle होते उन सब का sum करके 360 degree के equal कर देना होता है क्यों करना होता है क्योंकि figure क्या है polygon है polygon के figure में exterior angle का sum होता है वह हमेशा 360 degree होता है अब ध्यान जरे इसमें से हम क्या कर दिया 125 को add कर दिया दो 125 प्लस 125 मिलके हो गया 250 प्लस x 360 अब क्या करना है यहां पर माइनस का 360 में 250 माइनस करना है तो कितना आ जाएगा तो देखें इसका 0 6 में से 5 गया 1 और 3 में से 2 गया 1 तो इसकी जो value आई वह 110 डिग्री आए तो x की जो value आई वह 3 x की value जो आई 110 डिग्री आए इसका calculation जो है केवल दो लाइन में है आगर आप चाहों तो oral भी कर सकते दोनों का sum कर दिए 250 360 से minus कर दिए x की value ऐसे निकल जाएगी औरल में वी तो इसी तरीके से बी वाला देखना है देखें इस figure में यहां पर क्या दिया हुआ 1 2 3 4 5 यह 5 है इसकी इसकी साइड जो है वह पेंटागॉन में है पेंटागॉन figure है अब आपको इसमें बताना है इसकी value देखें यहां पर जो दो लाइन है यह एक दूसरे के परपेंडिकुलर है इसलिए 90 डिग्री हो गया और यह जो है यह भी एक दूसरे के परपेंडिकुलर है इसलिए 90 डिग्री हो गया यह आपको पहले से given figure में एंगल नहीं दिया था लेकिन आपको इस समझ में आ जाना चाहिए कि यह दोनों जो यहां पे जो एंगल बन रहा है और एक्स की वैलू find out करनी है तो बस इतना से बता करना है कि पॉलिगॉन के एक्स्टीर एंगल का जो सम होता है जितनी भी एंगल टोटल जो एक्स्टीर एंगल होता है उसका सम 360 डिग्री होता है तो अब हम क्या करेंगे सारे एंगल को एड कर देना है जैसे कि 90 90 प्लस 60 प्लस 90 प्लस एक्स प्लस सेवन्टी वन टू थ्री फोर फाइफ पांच एंगल है नैंटी है सिक्स्टी है फिर नैंटी फिर एक्स फिर सेवन्टी इनको हमने क्या किया है 360 की एक्वार कर दिया क्योंकि रूल्स के मताबिक यह है कि पॉलिगॉन के एंगल का जो सम होता है टोटल वो 360 ग्री होता है अब यहां भी इनको आइट करते हूं 90 90 किता होता है 180 अब 180 में 60 जोड़ा किता हुआ 180 में 60 जोड़ा ती हो जाएगा 240 240 आओ 70 आओ राइट कर देते हैं अपर इस इकुल टू 360 90 90 मतला 180 180 में 60 जोड़ा 0 यह आ गया 240 अब 240 में 70 जोड़ते कितना आ गया 0 7 4 11 और यह 310 आ गया अर शात में एक्स हो रहे है plus plus x is equal to 360 यहां पर plus x भी है अब यहां पर x की value निकालना है 360 में plus की value देर आएगी माइनस में convert जाएगी और इसकी value कित्ती आजाएगी 360 में अब 310 माइनस करेंगे तो 50 डिग्री आजाएगी यानि कि इस एक्स की वैली जो गई 50 डिग्री आएगी यह इस तरीके से निकाला जाता है रूर्स के मताबिक अब बात करते हैं नीचे वाले कुछ कोशन दिये हुए उसको समझना है कैसे निकलेगा इसमें बोला फाइंड डा मिजर फाइंड डा मिजर ऑफ एक्सेर एंगला इसटेरे पॉलिगाण तो regular polygon की बात कर रहा है regular polygon में क्या होता है सबकी side जो होती है जो भी polygon होगा उसकी हर side जो होगी वो equivalent में होगी यह आपको पता होना चाहिए तो exterior angle की बात कर रहा है कि इसके exterior angle निकालना है तो find the measure of each exterior angle तो regular polygon में हर angle की जो value होगी वो same होगी तो यानि कि जब हर angle की value same होगी हर हर side इसकी regular polygon में figure जो होती है इसमें total जितने भी side होगी सबकी length जो होगी equal होती है यह ध्यान अगना है regular polygon की condition यह होती है अब माल लिजे regular polygon में total 9 side है side कितनी है 9 अब हमें क्या करना है जैसे कि माल लिजे regular polygon के exterior angle की value चाहिए तो जब exterior angle की value चाहिए तो आपको यह पता होना चाहिए exterior angle का sum कितना होता है तो यहाँ पे exterior angle की बात कर रहा है तो हमें exterior this sum of exterior angle exterior angle का sum exterior angle मतलब the sum of all exterior angle is equal to 360 degree यहाँ पे 360 degree हो गया अब यह total हो गया 9 side है तो अब ध्यान समझे है हमें सब केवल एक की value चाहिए इच इच की बात कर रहा है इच exterior angle exterior angle ठीक है टोटल 9 side है तो अगर 9 side है तो 9 angle हुए है 9 angle के में क्या गरना होगा total angle में अगर हम side से divide कर देंगे तो उस regular polygon के exterior angle के प्रतेक angle की जो value होगी 9 से divide करने पर ही निगलेगा तो यह जो divide करेंगे तो 9 4 जा 36 हो जाएगा इस तरह से इसका अंसर जो होगा 40 degree आएगा तो इस वाले का जो answer आया 40 degree आएगा अब इसी तरह से second वाला भी करेंगे यहां पे भी second वाले में 15 side है कुछ नहीं करना है total exterior angle के sum से में divide करना होता है और उसके प्रतेक angle की value वही आएगी जितने side जी होगी नए side से हम divide कर देंगे तो उसके प्रतेक angle की value निकल जाएगी यानि कि exterior angle की value तो 360 में अगर हम 15 से divide कर देंगे तो प्रतेक एंगल की value निकल जाएगी इच एक्स्टीरियर एंगल of regular regular polygon इतना तो आपको लिखना ही पड़ेगा इतना आपको यह लिखना होगा अगर language ज्यादा नहीं लिखनी है तो इतना तो आपको दिखाना ही पड़ेगा तो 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 अगर हम total number of side से divide कर देंगे तो हमें उसकी value निकल जाएगी उस regular polygon की प्रतेक एंगल की value तो divide करके देख लेते कित्ता आएगा 15 टूजा 30 बचा कित्ता 6 15 फोर्जा 60 यहां पर 24 आजाएगा त्यानी की regular polygon के exterior angle के इच एंगल की value जो है 24 होगी जिनकी अगर 15 side है तो 15 एंगल होगे तो प्रतेक एंगल की जो value होगी 24 डिग्री आ जाएगी यह है इसका निकालने का तरीका अब इसी तरह के से how many sides does a regular polygon have if the इसमें भी regular polygon की बात कर रहा है have if the measure of the exterior angle यहां पर क्या दे रहा है यहां पर exterior angle हमें given है एक्स्टेरियर एंगल हमें given है वो है 24 डिग्री 24 डिग्री दिया है यानि की इच एंगल दिया हुआ है polygon का प्रतेक एंगल की value जो है वो 24 डिग्री है अब हमें क्या करना है यदि हमें इसकी साइड पता करनी है तो बात वही है वही concept है जब टोटल एंगल से अगर हम साइड से divide करते हैं तो हमें प्रतेक एंगल की value निकल जाती है लेकिन अगर हम उसी प्रतेक एंगल की value को अगर हम हमें total 360 से divided करते हैं तो हमें उसका total number of side पता चल जाता है त्यानी कि क्या हुआ number of the site number of sites of कि ए रैगुलर कि रैगुलर पॉलिगॉन रैगुलर पॉलिगॉन तो अब आपको पता रैगुलर पॉलिगॉन कि अगा अगर नंबर आफ साइड पता करना है तो तो 350 में हमें 24 से डिवाइड करना पड़ेगा तब जा कि हमें नंबर हाफ साइट पता चल जाएजी देख लेते कैसे कि डिवाइड करना है डिवाइड करने कि सिंपल जिस मलग की आपको से डिवाइड करना है अब 12 से हमने डिवाइड कि 129 जाओगे 24 और 12 त्रीजा होगे 36 तो यह हुआ अगर आपको एक्सटीर एंगल आपको गीवन पॉलिगान का प्रतेक एंगल की वैलू अगर हमें दिया हुआ है तो उसी एंगल से हमें डिवाइड कर देंगे तो हमें नंबर आफ साइड पता चल जाता है तो यह चीज़ दिया लगना है कि अगर निकालना है तो प्रतेक एंगल की वैलू से हमें डिवाइड करना होता है यह वह भी एक्स्टीर एंगल से तो इस तरीके से 24 वाला हो गया अब बात करते हैं हाव मेनी साइड ड़से रैगुलर पॉलिगॉन हैव इफ इच ऑफ इट्स इंटीर एंगल चोथे कोश्चन में क्या दिया है चोथा कोश्चन है यह वाला तीसरा कोश्चन था अब यह चोथा कोश्चन है इसमें भी वह होंगी इडिलर पॉलिगॉन की अगर इसके यह अगर उसके प्रतिक इंकर्येयर रेंगल की वैलू अगर दी हुई है प्रतिक एंटीर हैंगल की बात कर रहा हैं इंटीर इंटीरियर एंगल की बात कर रहा है तो इसका मतलब उसकी वैलू है 165 दिया हुआ है तो अब हमें यह कैसे निकलेगा देखिए इसको निकालने के दो तरीके पहली बात तो तो पहला तो फामला यह होता है n-2 into 180 upon n तो यह हो गया 165 पर तेक इंटीरियर एंगल का यह वैलू दी हुई है अगर हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो आंसर आ जाएगा लेकिन इसको दूसरे तरीके से करते हैं तो मैं दोनों तरीके से दिखा देता हूं कि दोनों तरीके से क कैसे होगा पहला तरीका यह है कि इस तरीके से इसको समझते पहले कैसे करते हैं यहां पर 165 किया अपॉन 180 इधर आ जाएगा एंड माइनस टू अपॉन एंड कर दिया अब इसको काड़ देते हैं कितने आ जाएगा इसको काड़ते फाइब के टेबल से फाइव थीजा होता यह 31N हो जाएगा और यह 30 क्रॉस मुल्टिप्लाइब में 36N हो गया और यह 72 आ जाएगा अब यह क्या करेंगे यह 72 इधर आ जाएगा और यह 36N-31N इधर आ जाएगा अब इसको करेंगे तो कितना आ जाएगा 5N यह 72 आ गया 32 आ गया 36N मेंसे 31 माइनस करेंगे तो 5N आ जाएगा अब n की वैलू निकाल नहीं है अब यह देखें 15 बंजा 5 बचा कितना 2 36 का डबल किया 12 तो अगर हमने इसको 5 से डिवाइट किया तो 5 बंजा 5 आया बचा 2 तो कितना हुआ 5 फोर्जा 20 तो 5 फोर्जा होगे 20 बचा फिर पॉइंट लगा के जीरो बढ़ाया फिर 5 फोर्जा 20 हो जाएगा तो यानि कि इसका यह टोटल मान के चलिए लगबग में 15 साइड आएगा इसको लगबग में 15 साइड मानेंगे इस तरीके से निकलेगा लेकिन एक यह तरीका हो गया अब इससे दूसरे तरीके से कैसे निक अब प्लास एकस्टीर एंगल एंटीर एंगल और एंटीर एंग्ट और एंटीर एंगल दोनो को हमDo意रेटे उल्हकर से यहानि कि यानि कि दोनों का संब और ते points आप में इंटीर एंगल को अरेकस्टीर एंग्र ड़ून यह तुँक्य की स्सुपव्त मैं मून नीकाल नी है तो यह मैंने लिख दिया एक्स्टीरियर रेंगल 180 तो एक्स्टीरियर रेंगल लिखा अब 180 में 165 माइनस कर देंगे किता आ जाए वह 5 बचा किता यह 15 आ गया अब 15 तो आ गया अब बाद आती है या पर 15 आ गया तो झाज़िदे रेंगल है तो जिद्व गया अच चिल गया में चाहिंगे उसी गया यह जो आउसपेस्टीर âuलयु कि माद करेंगे तो हमिन्हें क्या चलकर फशह अ कि चलेका हमें नंबर यहोऊ गया और 54 जा हो गया 24, 15 फोर जा हो गया, 15 फोर जा 60, 352 जा 30, बजा किता 6 बचा, 0 लागा 54 जा 60, ति इसका जो number of side जो आएगा, n की value होगी 24 आएगी, 24 इस तरीके से आजाएगा, कुल मिला के, इच इंटीर एंगल, रेगुलर फोलिगॉन है, 165 है उसका एंगल, इसको एक बार बर चेक कर लेते हैं, अंसर इसका decimal में कैसे आ रहा है, 165, n-2, into 180, upon n, इसमें 165, 180 इदर आएगा, n-2, upon n, यहाँ पे इसको हमने किस से divide किया, 5 से कारते हैं, 5, 3 जा 15, 5, 3 जा 15 होगा, बचा किता, बचा 3, अब 3, 5 सिख जा ओगया, 30, 5 से कारता, 5, 3, 15, बचा 3, 5 सिख जा 30, 5, 3, 15, फिर इसमें निकला, 5, 3, 15, इसमें निकला, 5, 3, 15, इसमें गड़बड हो रहा है, यहाँ पे मैंने mistake कर दिया था, क्योंकि आपे 5, 3, 15 आएगा है, calculation में गड़बड़ी हुई थी, जिसकी वज़े से answer नहीं आ रहा था, decimal में answer आ रहा था, क्योंकि answer सेम आना चाहिए, तो answer सेम इसी लिए नहीं आ रहा था, क्योंकि इसका answer number of side 24 आ रहा था, और मैंने 14.4 निकाला था, वो calculation में गड़बड़ी हुई, इसको बस यही चीद देखना होता है, कि answer दोनों का सेम आना चाहिए, इस formula से भी आना चाहिए, और उस दूसरे तरीके से भी आना चाहिए, तो यहाँ पर mistake बहा था, 5, 3, 15 और यहाँ पर एक और निकला तो 5, 3, 15 होगा, आप इसको कार देते, 3, 1, 3, 3, 3, 2, 6, यह आगे 11 अपां 12, एन माइनस 2 अपां एन, cross multiply करते तो यह 11 हो गया, यह 12 हो गया, और यह 24 हो गया, अब यह चीज़ इदा 24 इदर आएगा, और यह आगया 12 एन माइनस 11 हैं, अब यह कुल माइनस 12 एन में से 11 एन किया बचा एन, और आंसर इस आपका 24 आ रहा है, इसका मतलब आपका आंसर बिल्कुल एक्जेट सही आ रहा दोनों तरीके से, क्योंकि मुझे doubt हुआ क्योंकि calculation में गड़बड़ी होई थी, कि यहाँ पर पहले में आंसर जो आ रहा था 14.4 संधिक आ रहा था, तो मुझे लगा कि यह आंसर mistake है, तो इसको मैंने दुबारा मैंने recheck कि calculation में यहाँ पर mistake हुआ था, कि 5 3 जब 15, 5 2 जब 5 6 जब 30, यहाँ पर divide में गड़बड़ी हुई थी, जिसको मैंने फिर से दुबारा चेक, फिर से मैंने calculation किया, आप जो आंसर जो आ रहा, दोनों का same आ रहा है, तो इसका मदला मैं हम इसे दोनों तरीके से कर सकते, अगर आप इस तरीके से करना चाहेंगे, यह थोड़ा लंबा process हो जाता है, लेकिन कभी विधियानक न, अगर interior angle की value दी हुई है, तो आपको वही process वाला लगाना है, interior plus exterior angle is equal to 180 degree, तो जब आप exterior angle की value निकाल लेते हैं, तो 360 से तुरंट divide कर देंगे, तो आपका answer तुरंट आ जाएगा, यह condition केवल regular polygon में ही होगा, और तो तब उसमें पत्ते की angle की value सेम होगी, तो thanks for watching my video, धन्यवाद.